तब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगा सर।
अच्छा सर, झारखंड पुलिस का फॉर्म 22 यही पिछले एक दिन पहले से भरना शुरू हो गया है, कैसे देखते हैं सही समय पे इसका भी एग्जाम उग्जाम होगा कि छात्र हताश होंगे? और सवाल दूसरा ये रहेगा कि आपने कहा था कि बाईस हजार नियुक्ति इसको बढ़वाएंगे झारखंड पुलिस का, लेकिन सामने लोग
बच्चे कितने आते हैं? मात्र 200। फॉर्म कितने भरेंगे? 10 लाख। तो मैं तो संघर्ष करता हूं, यहाँ बच्चों का भी गलती है, बच्चों के साथ साथ उनका भी गलती है जो 399 299 में कोर्स बेच बेचकर छात्रों को हल्के कर देते हैं। मैं उनका भी पुरजोर विरोध करता हूं, चाहे वो मुझे कुछ भी कहे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन जब तक युवाओं को अगर हम हक अधिकार नहीं दिलाएंगे, जो हमने वादा किया वो हम पूरा करके दिखा।
का सवाल होता है कि झारखंड पुलिस की क्या कुछ अपडेट है, उत्पाद सिपाही का क्या अपडेट है। ऐसे में शुक्ला जी हमारे साथ हैं। शुक्ला जी स्वागत है।
बहुत बहुत साधुवाद सर आपके चैनल के माध्यम से झारखंड युवाओं को जो बात है आपके चैनल के माध्यम से पहुंचाने के लिए।
शुक्ला जी एक सवाल है, ये सवाल छात्रों का करते हैं कमेंट के जरिए कि उत्पाद सिपाही का फॉर्म भरे हुए दो वर्ष हो गया है और इन दो वर्षों में अभी तक दौड़ नहीं हो पाई है। आप गलती किसको मतलब मानिएगा, क्यों नहीं होता, इसका कारण कौन है?
सर गलती तो पूरा सरकार और सिस्टम का है। हम कहते हैं कि जब ईडी का प्रश्न आता है तो माननीय मुख्यमंत्री जी शाम को जब निकलते हैं तो बोलते हैं कि हमें गजरा मुराई मत समझे कि हम किसी भी प्रकार के मतलब इस सरकार को कबाड़ के फेंक देंगे। तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी के आपके चैनल के माध्यम से ये हिदायत देना चाहता हूं, प्रार्थना नहीं करूंगा, प्रार्थना एकदम नहीं करूंगा। वो कहते थे ना कि जिस प्रकार युवा चाहेंगे ना, बात रही उत्पाद सिपाही की दौड़, सर मेरे अंदर कुछ शब्द नहीं निकल रहे कि हम क्या बोले, लेकिन फिर भी मैं आपके चैनल के माध्यम से युवाओं को कहना चाहता हूं कि जिस प्रकार सरकार बोलती थी कि हमें गजरा मुराई मत समझे, उसी प्रकार हम लोग अब सरकार को गजरा मुराई की तरह कबाड़ के फेंकेंगे। और ये सरकार जो अहंकारी है, जो छात्रों की कभी नहीं बात सुनती है, उत्पाद सिपाही का दौड़ सर मैं बता दूं कि 2019 में विज्ञापन आया था, फिर 2022 में विज्ञापन आया ना, सरकार इसको एकदम अपने मन से कैंसिल करते जा रही है। जब दौड़ की बात आई, साढ़े छह लाख फॉर्म भरा चुके हैं, छह लाख तेरह हजार समथिंग लोग फॉर्म भरा है। अब सरकार के पास दौड़ाने के लिए फील्ड नहीं है।
अच्छा, युवा त्रस्त हैं सर, और ये जिम्मेदार कौन है इसका? क्योंकि साढ़े छह लाख युवा जो है सो फॉर्म भर के इंतजार कर रहे हैं, आशा कर रहे हैं कि आज दौड़ होगा, कल दौड़ होगा, फिर पुनः जो है सो छात्र हताश होता है होते हैं और फिर घर को लौट जाते हैं।
सर इसमें सबसे बड़ा अगर मैं बोला बोला जाए पत्रकार महोदय जी, राहुल जी, मैं आपसे स्पेशली बोलूंगा कि सबसे बड़ा गुनाहगार सरकार है ना। सरकार के पास काम करने का कोई तरीका है। ये सरकार कैसे उलट के पहले रिटर्न होता था, उसके बाद दौड़ होता था। जब jssc के पदाधिकारियों से बात की है कि उत्पाद सिपाही का दौड़ पहले क्यों नहीं करा पाए, बोले कि पहले रिटर्न होता, सरकार तो अपने मन से सिस्टम बदलते रहती है। ये बोलती कि हम रघुवर दास का पाप नहीं ढोएंगे ना। हम कह रहे हैं कि रघुवर दास आपका गोतिया भाई, आप मतलब खूब लड़िए, जगह जमीन बांट लीजिए, लेकिन छात्र तो आपका गोतिया भाई नहीं है, छात्र तो आपका बेटा तुल्य है, तो आप अपने बेटा का दर्द समझ के उसको कराना चाहिए था। लेकिन सरकार इसमें सबसे बड़ा जिम्मेदार है और उसके साथ सिस्टम भी, क्योंकि सरकार है तो सिस्टम है, तो सिस्टम कहती है कि सरकार से बात करिए। तो मैं पुनः फिर एक बार आपके चैनल के माध्यम से उत्पाद सिपाही का दौड़ को लेकर मैं फिर से माननीय मुख्यमंत्री जी को घेरने का प्रयास करूंगा, पूरे सिस्टम को घेरने का प्रयास करूंगा। जब तक उत्पाद सिपाही के छात्रों को न्याय नहीं दिलाऊंगा तब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगा। सर।
अच्छा सर, झारखंड पुलिस का फॉर्म 22 यही पिछले एक दिन पहले से भराना शुरू हो गया है, कैसे देखते हैं सही समय पे इसका भी एग्जाम उग्जाम होगा कि छात्र हताश होंगे? और सवाल दूसरा ये रहेगा कि आपने कहा था कि बाईस हजार नियुक्ति इसको बढ़वाएंगे झारखंड पुलिस का, लेकिन सामने लोकसभा चुनाव है, कैसे देखते हैं इन प्रश्नों को? और केवल बात करते हैं या फिर काम भी करवाएंगे आप?
सर, ये आपका प्रश्न बहुत सुंदर है, मेरे अंदर कोई जवाब नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि झारखंड पुलिस का विज्ञापन 22 जनवरी से भरा रहा है। इसको लेकर हमने हर जगह प्रयास किया ना, सारे सिस्टम में बात किया, सीटों की संख्या को लेकर उत्पाद सिपाही के तर्ज पर उसके जगह पर मेरिट किया जाए, उसी के तर्ज पर ना सिलेबस भी उत्पाद सिपाही के तर्ज पर किया जाए। सर, झारखंड पुलिस को लेकर सिस्टम मान चुकी है कि हमें बाहरी को नौकरी देना है, किसी का बात नहीं सुनती है, एक बात बोलती है कि आठ साल वैकेंसी आ गई, बोली कि बैकलॉग वैकेंसी, नया वैकेंसी हम देंगे लोकसभा के बाद, लेकिन हम मानने वाले नहीं हैं। देखिए सर, मैं क्या कर सकता हूं, आप भी देख सकते हैं कि हम ही जमीनी स्तर से जुड़ के काम करते हैं। सर, आपका भी छोटा भाई तैयारी करता होगा। सर
आपने कहा हम चूड़ा सत्तू बांध करके पलामू से आएंगे और हम छात्रों के लिए काम करेंगे, तो फिर बाईस हजार नियुक्तियां क्यों नहीं? ये छात्र को लुभावना देकर के क्या आप लोग साबित करना चाहते हैं सर? आप लोग काम बोले कि हम छात्रों के लिए अधिकार के लिए लड़ेंगे।
मैं सर आपके चैनल के माध्यम से आज ही सौगंध लेता हूं कि जब तक बीस हजार नियुक्ति नहीं बढ़ाएंगे तब तक हम एकदम छोड़ेंगे नहीं सरकार को, चाहे हमको अगर लोकसभा में घेरने का काम करे, चाहे जहां भी ये जाएंगे, ये जहां भी जाएंगे लोकसभा में सारे युवाओं को लेकर मैं उनको घेरने का प्रयास करूंगा। पक्ष विपक्ष दोनों, आज विपक्ष है, विपक्ष के पास कम से कम तीस नेता है ना, एक भी सदन झारखंड पुलिस में उठाने वाला कोई है, चाहे कोई भी हो, चाहे विपक्ष दल के नेता, हमारे विपक्ष दल जो है बैठे हुए हैं सिर्फ, क्या क्या विपक्ष दल को पैसा नहीं देती है सरकार? वो भी तो पैसा उठा रहे हैं। क्या विपक्ष भूमिका निभाती है पुलिस के लिए? नहीं भैया, चोर चोर मौसेरा भाई, चोर चोर मौसेरा भाई। तो याद रखिए कि मैंने जो कमिटमेंट किया है, जो मैंने कमिटमेंट किया है कि बीस हजार, बीस हजार नया नियुक्ति दिलवाएंगे ना, उसके साथ ये भी विज्ञापन को लेकर हम लगातार फिर प्रयास करेंगे।
अच्छा, फॉर्म जारी हो गई सर, फॉर्म भरने का समय जो है सो बाईस तारीख से शुरुआत कर दी गई, लेकिन सिलेबस में भी कोई चेंज नहीं हो पाया। छात्र कैसे इन सब चीजों को हैंडल करेंगे?
सर, छात्र देखिए, छात्र को भटकाने के लिए आजकल जो है ना तीन सौ निन्यानवे, चार सौ निन्यानवे में प्राइस ला लाकर छात्रों को भटका देते हैं। मैं दिल का बात कर रहा हूं, छात्र कैसे निकलेंगे? मैं जब उस दिन देखिए, ब्लेम की बात नहीं है सर, ब्लेम की बात नहीं।
शिक्षकों पर ब्लेम लगा रहे हैं शुक्ला जी आप?
आप अगर आप बिहार के तर्ज पर देखिए, बिहार में यूनिटी है, जहां यूनिटी है वहीं सब कुछ है। हमने जो आंदोलन किया था ग्यारह या बारह नहीं तेरह तारीख को, तेरह जनवरी को, दिन शनिवार को, सर आप भी उसमें आए थे, आपको बहुत बहुत साधुवाद इसके लिए। सर उस दिन आने के पश्चात बच्चे कितना आए थे? मात्र दो सौ।
फॉर्म कितने बढ़ेंगे? दस लाख। तो मैं तो संघर्ष करता हूं, यहाँ बच्चों का भी गलती है, बच्चों के साथ साथ उनका भी गलती है जो तीन सौ निन्यानवे, दो सौ निन्यानवे में कोर्स बेच बेच कर छात्रों को हल्के कर देते हैं। मैं उनका भी पुरजोर विरोध करता हूं, चाहे वो मुझे कुछ भी कहे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन जब तक युवाओं को अगर हम हक अधिकार नहीं दिलाएंगे, जो हमने वादा किया वो हम पूरा करके दिखाते हैं, चाहे जेपीएससी हो चाहे जेएसएससी हो। लेकिन सर युवा के अंदर एक चीज है सर, मैं आपको भी बोलूंगा कि कभी आप जब हमसे बात करते हैं ना, कभी युवा से भी जाके पूछिए कि उसके अंदर दर्द क्या है।
सर, मैं लगातार मैं आपकी आपके जितने भी सभाएं की गई है, चाहे जो भी आंदोलन किया गया है, मैं छात्रों से बात करने का प्रयास करता हूं और बिल्कुल मैं छात्रों के दर्द को मैं समझता हूं। इसकी वजह से आज मैं आपके साथ बैठा हूं, आपको बुलाया हूं कि आइए शुक्ला जी आकर के थोड़ा सा बच्चों के बारे में बातचीत करिए, क्योंकि बच्चे हताश हैं और इनका कहीं ना कहीं आप जो है सो एक तरह से मसीहा है, इनके लिए आपने काम किया है। तो इसके लिए मैं आपसे ये प्रश्न पूछ रहा हूं कि इन तमाम चीजों को कैसे देखते हैं और वाकई क्या लोकसभा के बाद आएगा बीस हजार जो जिसकी आप वादा कर रहे हैं, या फिर उससे पहले आप लोग कराने का काम करेंगे?
सर मैं आपके चैनल के माध्यम से आपको भरोसा दिलाता हूं कि किसी छात्रों को निराश नहीं होने देंगे। पहले हम उत्पाद सिपाही पर लड़ेंगे, उसके साथ साथ झारखंड पुलिस में जो अभी विज्ञापन आया है उस पर भी लड़ेंगे, उसके साथ साथ नए विज्ञापन के लिए लेकर, चूंकि सर हमारे इस राज्य में जनसंख्या चार करोड़ हो गए तो हमें सुरक्षा की भी आवश्यकता है। हर जगह पुलिस डिपार्टमेंट में सीटों की संख्या काफी खाली है, सरकार इसको जानबूझ के भड़का के रखती है। और मैं विपक्ष को भी आपको कहना चाहता हूं कि विपक्ष महोदय जी, जब तक सत्यनारायण शुक्ला है ना तब तक किसी की आवश्यकता नहीं, आप आराम से कुर्सी बैठ के तुड़िए और जाके सरकार को कोशिश है। ये पक्ष विपक्ष का लड़ाई नहीं, गोतिया भाई की तरह लड़ाई है। तो मैं इसी प्रकार आपको आग्रह करता हूं कि मैं आपके चैनल के माध्यम से लगातार आवाज उठाऊंगा।
चलिए चलिए, बहुत धन्यवाद शुक्ला जी। बाकी मैं उन तमाम झारखंड पुलिस के छात्रों से एक अपील और आग्रह करना चाहूंगा, सर अभी जो झारखंड पुलिस की वैकेंसी आई है उसको भरिए, लेकिन साथ ही साथ इस बाईस हजार की जिस जिन्होंने आपने जो बात कही शुक्ला जी, उसको लेकर के आप क्या सोचते हैं और क्या बढ़नी चाहिए वैकेंसी, नहीं बढ़नी चाहिए, और क्या-क्या उसमें इंप्रूवमेंट होना चाहिए, वो चाहे सिलेबस का बात हो चाहे उन तमाम चीजों की बात हो, अपनी प्रतिक्रिया हमें जरूर भेजें। जोहार, नमस्कार, जय हिंद।